अब प्रस्तुत है पाठ पत्र। इसके लेखक हैं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू।
नैनी जेल 26 अक्टूबर 1930 प्रिय इंदिरा, जन्मदिन पर तुम्हें कई उपहार मिलते रहे हैं। शुभकामनाएँ भी दी जाती रही हैं। पर मैं इस जेल में बैठा तुम्हें क्या उपहार भेज सकता हूँ? हाँ, मेरी शुभकामनाएँ सदा तुम्हारे साथ रहेंगी। क्या तुम्हें याद है कि जोन ऑफ़ आर्क की कहानी तुम्हें कितनी अच्छी लगी थी? तुम स्वयं भी तो उसी की तरह बनना चाहती थी। पर साधारण पुरुष तथा स्त्रियाँ इतने साहसी नहीं होते। वे तो अपने प्रतिदिन के कामों, बाल बच्चों तथा घर की चिंताओं में ही फंसे रहते हैं। परंतु एक समय ऐसा आ जाता है कि किसी महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए सभी लोगों में असीम उत्साह भर जाता है। साधारण पुरुष वीर बन जाते हैं और स्त्रियाँ वीरांगनाएँ। आजकल हमारे भारत के इतिहास का निर्माण हो रहा है। बापूजी ने भारतवासियों के दुखों को दूर करने के लिए आंदोलन छेड़ा है। मैं और तुम बहुत ही भाग्यशाली हैं कि यह आंदोलन हमारी आँखों के सामने हो रहा है और हम भी इसमें कुछ भाग ले रहे हैं। एक महान उद्देश्य हमारे सामने है और हमें इसकी पूर्ति के लिए बहुत कुछ करना है। अब सोचना यह है कि इस महान आंदोलन में हमारा कर्तव्य क्या है, इसमें हम किस तरह भाग लें। परंतु जो कुछ भी हम करें, हमें इतना अवश्य स्मरण रखना चाहिए कि उससे हमारे देश को हानि न पहुँचे। कई बार हम संदेह में भी पड़ जाते हैं कि हम क्या करें, क्या न करें। यह निश्चय करना कोई सरल कार्य नहीं है। जब भी तुम्हें ऐसा संदेह हो तो ठीक बात का निश्चय करने के लिए मैं तुम्हें एक छोटा सा उपाय बताता हूँ। तुम कोई भी काम ऐसा न करना जिसे दूसरों से छिपाने की इच्छा तुम्हारे मन में उठे।
किसी बात को छिपाने की इच्छा तभी होती है जब तुम कोई गलत काम करती हो। बहादुर बनो और सब कुछ स्वयं ही ठीक हो जाएगा। यदि तुम बहादुर बनोगी तो तुम ऐसी कोई बात नहीं करोगी जिससे तुम्हें डरना पड़े या जिसे करने में तुम्हें लज्जित होना पड़े। तुम्हें यह तो मालूम ही है कि बापूजी के नेतृत्व में स्वतंत्रता का जो आंदोलन चलाया जा रहा है, उसमें छिपा रखने जैसी कोई बात नहीं है। हम तो सभी काम दिन के उजाले में करते हैं। अच्छा बेटी, अब विदा। भारत की सेवा के लिए तुम बहादुर सिपाही बनो, यही मेरी शुभकामना है। तुम्हारा पिता जवाहरलाल।
यह पत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू ने अपनी बेटी इंदिरा को उसके तेरहवें जन्मदिन के अवसर पर नैनी जेल इलाहाबाद से लिखा था।
अभी आपने सुना पाठ पत्र। आपने इस पत्र में जॉन ऑफ़ आर्क का ज़िक्र सुना। कौन थी ये जॉन ऑफ़ आर्क? आप जानना चाहोगे? तो सुनो जॉन ऑफ़ आर्क की कहानी। भारत देश की तरह ही एक देश है फ्रांस। सन 1412 में इसी फ्रांस देश के एक गाँव डामरेमी में एक बालिका का जन्म हुआ। उसका नाम था जॉन डी आर्क। जॉन का अपने धर्म में बहुत विश्वास था। वह बड़ी श्रद्धा से गिरजाघर जाया करती। रोगियों की सेवा में उसे विशेष आनंद मिलता था। जब जॉन डी आर्क केवल तेरह वर्ष की थीं, तब उन दिनों फ्रांस और ब्रिटेन के बीच युद्ध हो रहा था। इस युद्ध में फ्रांस की हार हो रही थी। जॉन डी आर्क को अपने देश फ्रांस की हार पर बड़ा दुख होता। जब कभी वह अपने देश की हार का समाचार सुनती, वह बड़ी दुखी होती। कभी-कभी उसे लगता कि स्वयं ईश्वर उससे बात कर रहे हैं। यह आवाज़ उसकी अपनी आत्मा की ही पुकार थी। सारा जीवन जॉन इसी आवाज़ की आज्ञा के अनुसार कार्य करती रही। एक दिन जॉन ने सुना, ये आवाज़ कह रही थी, तुम ही अपने देश को स्वतंत्रता दिलाओगी, तुम ही अपने देश को स्वतंत्रता दिलाओगी।
यह आवाज़ सुनकर वह अपने आप को रोक न सकी और अपने गाँव से फ्रांस के राजा के पास चल पड़ी। जो भी व्यक्ति जॉन डी आर्क की यह बात सुनता, उसका मज़ाक उड़ाता। बड़ी कठिनाई से रॉबर्ट नाम के कप्तान ने उसे पुरुष वेशभूषा में यात्रा करने का सुझाव दिया। साथ ही एक घोड़ा और एक सहायक भी उसे दिया। ग्यारह दिन की लंबी यात्रा के बाद शत्रुओं से स्वयं को बचाती हुई जॉन राजा के सामने जा पहुँची। उसने राजा को सारी बात बताई। राजा को भी उसकी बात पर विश्वास नहीं हुआ कि यह निर्धन कृषक बालिका उसकी क्या सहायता कर सकती है। परंतु फिर भी राजा ने उसे अपनी सेना में शामिल कर लिया। सचमुच यह लड़की बहुत वीर निकली। वह सेना के बीच में घूम-घूम कर ऐसा ओजपूर्ण भाषण देती कि उसके शब्दों के जादू से सारी फौज में उत्साह की लहर दौड़ जाती। उसकी देशभक्ति और वीरता से भरे शब्दों को सुनकर सिपाही और बड़े-बड़े योद्धा उसके इशारे पर आग में कूदने को तैयार हो जाते। घोड़े पर बैठी जॉन डी आर्क युद्ध भूमि में जिधर जाती, विजय उसी की होती। तीन महीने में ही उसने फ्रांस के कई भागों को अंग्रेज़ों से जीत लिया और फ्रांस के राजा को फिर से गद्दी पर बैठा दिया। फ्रांस के इतिहास में जॉन डी आर्क का नाम अमर हो गया। ये थी जॉन ऑफ़ आर्क की कहानी। बच्चों, पत्र लिखना एक कला है। ये कला आती है अभ्यास से। आप भी अपने मित्रों को नियमित रूप से पत्र लिखो।